दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं गजक। गजक हम बाज़ार से लेकर अक्सर आते हैं, लेकिन आज मैं बताऊंगी कि घर पे 15 से 20 मिनट में आप गजक को कैसे तैयार कर सकते हैं बिल्कुल बाज़ार जैसे। हम आज गजक बनाएंगे मूंगफली, गुड़ और तिल से, वो भी बिना चाशनी बनाए। जी हाँ दोस्तों, बिना चाशनी के आज हम बनाने वाले हैं गजक। गजक बिल्कुल बाज़ार जैसे टेस्ट में होगा, साथ ही साथ ये बिल्कुल ही सॉफ्ट होगा और चिपचिपा बिल्कुल भी नहीं होगा। मैं यहाँ पे आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, देखिए बिल्कुल भी सॉफ्ट है। ये देखिए बहुत ही आसानी से टूट जा रहा है और ये चिपचिपा बिल्कुल भी नहीं है, ये देख पा रहे होंगे आप। तो दोस्तों चलिए बनाना शुरू करते हैं बिना चाशनी के बिल्कुल बाज़ार जैसे गजक। देख लेते हैं कि इसके लिए क्या-क्या चाहिए और कैसे बनाएंगे। तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। गजक के लिए मैंने लिया है यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम तिल और यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम मूंगफली लिया है मैंने, और साथ ही हमने लिया है यहाँ पे चार सौ ग्राम गुड़। यहाँ पे एक एक बाउल हमने तिल और मूंगफली लिया है, दोनों मिलाकर तीन सौ ग्राम है और चार सौ ग्राम हमने गुड़ लिया है। साथ ही हमने कुछ इलायची लिया है जिसे कूट कर हम पाउडर बनाने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं गैस के तरफ। गैस ऑन करके हम सबसे पहले मूंगफली को सेकेंगे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। मूंगफली को हमें ज़्यादा नहीं सेकना है, तीन मिनट हो गया है और इसे हम हाथों से रगड़कर देखेंगे इसके स्किन हट रहा है, यानी मूंगफली अच्छे से सिक गया है। ये देखिए। तो अब इस मूंगफली को हम किसी बर्तन में निकालकर ठंडा होने देंगे और इसी कढ़ाई के अंदर हम तिल को भूनेंगे। तो दो मिनट के लिए हमें मीडियम फ्लेम पे तिल को भूनना है। तिल को हमें ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है। ये देखिए इसमें से आवाज़ें आने लग गई हैं और तिल अच्छे से फूलने लग गया है, देख पा रहे होंगे। तो अब तिल अच्छे से भून चुका है। डेढ़ से दो मिनट के लिए ही हमें भूनना है मीडियम फ्लेम पे। चलिए गैस ऑफ कर देते हैं और तिल को भी किसी बर्तन में निकालकर ठंडा होने देते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पे मूंगफली के हमने छिलके हटा लिए हैं और तिल भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। ये देखिए, अब इसे हम मिक्सी में पीस लेंगे। दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखना है कि मूंगफली और तिल अच्छे से ठंडा हो जाए तभी इसका हम पाउडर बनाएंगे। तो अब हम तिल को डालेंगे मिक्सी जार में और मिक्सी को हम रोक रोक कर चलाएंगे। तो यहाँ पे हमने तिल को डाल लिया है और दो चम्मच के करीब हमने तिल बचा कर रखा है जिसे बाद में हम इसमें काम में लेंगे।
तो चलिए इसका पाउडर हमने तैयार कर लिया है और यहाँ पे हमें बिल्कुल बारीक पाउडर नहीं बनाना है, दरदरा पाउडर बनाना है। ये देखिए इस तरीके से, और मिक्सी को रोक रोक कर चलाना है। अब इसे हम एक बर्तन में डाल लेंगे और इसी मिक्सी जार में हम मूंगफली का पाउडर तैयार कर लेंगे। मूंगफली का भी पाउडर हमें दरदरा ही बनाना है, उसमें छोटे-छोटे टुकड़े रहें, इतना ही हमें मिक्सी को चलाना है और रोक रोक कर चलाना है। तो यहाँ पे मूंगफली का भी पाउडर हमने तैयार कर लिया है और ये देखिए हमने दरदरा रखा है, छोटे-छोटे टुकड़े भी आप देख पा रहे होंगे मूंगफली के। अब इसे भी हम निकाल लेते हैं किसी बर्तन में और इसी मिक्सी जार में हम गुड़ का भी पाउडर बना लेंगे, यानी कि गुड़ को भी पीस लेंगे। तो यहाँ पे गुड़ के छोटे-छोटे टुकड़े हमने बना लिए हैं, बड़े टुकड़े नहीं रखना है। या आप गुड़ को पीसना नहीं चाहते हैं तो कद्दूकस कर सकते हैं। ये देखिए छोटे-छोटे टुकड़े हैं, इस तरीके से आप टुकड़े करके फिर मिक्सी में इसे एक बार घुमा लें। मिक्सी को रोक रोक कर घुमाना है एक से दो बार। तो ये देखिए यहाँ पे थोड़ा बारीक टुकड़ा हो चुका है। चलिए गैस ऑन करके हम कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच के करीब घी और इसे मेल्ट होने के बाद यहाँ पे कुटा हुआ हम तीन से चार इलायची डालेंगे। उसके बाद जो हमने मूंगफली का पाउडर बनाकर रखा है उसे डाल देंगे और यहीं पे हम तिल का पाउडर भी डाल देंगे और दोनों को हम पहले मिक्स करेंगे ताकि अच्छे से ये दोनों मिक्स हो जाए और साथ ही साथ इलायची का पाउडर भी अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। तो एक से डेढ़ मिनट के लिए हमने मीडियम फ्लेम पे इसे मिक्स कर लिया है। इसे भूनना नहीं है, सिर्फ मिक्स ही करना है। उसके बाद जो हमने गुड़ लिया है उसे डाल देंगे इसके अंदर और इसे कंटिन्यू हम चलाते हुए मिक्स करेंगे। इसे हमें पकाना नहीं है, हमें जब तक मिक्स करना है कि अच्छे से ये सारी चीज़ एक डो के जैसे मिक्स होकर तैयार हो जाए। तो ये देखिए इस तरीके से चलाते हुए हमें इसे कंटिन्यू फिर मिक्स करना है। देखिए धीरे-धीरे गुड़ मेल्ट होने लग गया है और कुछ ही देर में आप देखेंगे कि ये डो के फॉर्म में हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि पूरा मिक्स एक डो के फॉर्म में तैयार हो चुका है। अब हम गैस को यहाँ पे बंद कर देंगे और एक थाली या ट्रे में जिसमें भी हमें इसे जमाना है उसके अंदर थोड़ा सा घी से हम ग्रीस कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं एक थाली ले रही हूँ और घी से इस थाली को मैंने ग्रीस कर लिया है और सारे डो को इस थाली के अंदर हम डाल देंगे। उसके बाद इसे हम थोड़ा मोटा ही इस तरीके से सेट कर लेंगे। आप गजक को पतला बनाना चाहते हैं तो थोड़ा इसे पतला फैलाएं, मोटा बनाना चाहते हैं तो थोड़ा मोटा ही इसे फैलाएं। जिस तरीके से आप रखना चाहते हैं अपने मनपसंद के हिसाब से इसका थिकनेस रख सकते हैं, मनपसंद हिसाब से इसे कट कर सकते हैं। मैं थोड़ा मोटा ही इसे फैला रही हूँ। अब ऊपर से हम इसे पे जो तिल हमने बचा कर रखा था उसे हम इस तरीके से डालकर और इसे ऊपर से थोड़ा प्रेस कर देंगे ताकि ये तिल भी अच्छे से सेट हो जाए गजक के साथ। और थोड़े देर के लिए हम दो से तीन मिनट के लिए इसे ठंडा होने देंगे। हल्का गर्म ही रहेगा तभी हमें इसे कट कर लेना है, जिस भी आकार में आप कट करना चाहें। ये देखिए हल्का गर्म है तो मैं इसे इस तरीके की एक कटोरी है उससे मैं कट कर रही हूँ। आप गिलास या कुछ भी कटर ले सकते हैं, कट कर सकते हैं। हल्का सा प्रेस करेंगे और ये कट के निकल जाएगा बाहर। ये देखिए बहुत ही आसानी से ये कट गया। ये देखिए बहुत ही अच्छा सेब आया है। तो इसी तरीके से हम सारे गजक को कट करके अपने मनपसंद आकार में रख लेंगे। तो है ना बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी बना है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको पता चलेगा कि कितना कम टाइम में कितना टेस्टी बाज़ार जैसा गजक बनाकर आपने तैयार किया है घर पे। तो रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा।